धर्म के नाम पर औरतों के सोशल का सिल्सला जारों वर्तों से जारी है आज भी नाजाने कितने बाबा, स्वामी और धर्म गुरू बड़े-बड़े सेक्स स्केंडल में फसे हुए हैं मीडिया में रोजा नाइट के काले कारणा में उजागर होते ही रहते हैं देवदासी हिंदु धर्म की एक बहुत ही परानी प्रता है देवदासी का मतलब है देव की दासी यानि देव की पत्नी भारत के कुछ शेत्रों में खास कर दच्छन भारत में महीलाओं का धर्म और आस्ता के नाम पर सोशल किया गया सामाजिक और पारिवारिक दवाव के चलते ये महीलाएं इस धार में कुरिती का हिस्सा बनने को मजबूर हुई इतियास कारों के अनुसार देवदासी प्रता लगबग छटवी सदी में सुरू हुई थी ऐसा माना जाता है कि अधकांस पराण भी इसी काल में लखे गए कुछ लोग भगवान से मन्नत मंगते हैं और वो मन्नत पूरी होने पर जो लड़की होती है उसे भगवान को छोड़ते हैं और उसकी भगवान के साथ शादी रचाते हैं और वो तब से देवदासी की नाम से जाने जाती है तब से वो मंदिर में समाज में सिर्फ नाशने के लिए ही रह जाती है वो नहीं स्कून जा सकती है और नहीं दुसरे किसी के शादी भी कर सकती है मेरे वहले गाउसे दस किलो अंतर में जो जेजोरी गाउ है उस गाउ में जो देवदासी समोर है वो आज भी भकवन और समाज के कारण शिक्षन से उन्ची थे देवदासी प्रथा के अंतरगत महिलाओं और कुमारी लड़कियों को धरंग के नाम पर मंदिरों में दान कर दिया जाता था उनका वेवा मंदिर के देवदा से करा दिया जाता था और यही से सुरू होती थी इन महिलाओं और कुमारी कंद्याओं के सोसड़गी कहानी इन देवदासियों के साथ मंदिर के पुजारियों ने यह कहकर सारे लिक संबंद बनाने सुरू कर दिये कि इससे उनके और भागवान के बीच संपर्क इस्तापित होता है और धीरे धीरे यह उनका अवकार बन गया जिसको सामाजिक मानता भी मिल गई इन देवदासियों को मंदिरों की देखरे एक साथ साथ मंदिरों में नाचने के अलावा खुजारियों और प्रभावसालि देख्कियों के साथ अमिस्तर होना पड़ता था आलिदास द्वारा लेके गए काप्ड़ में दूट में भी मंदिरों में नरत्य करने वाली आजिवन कुवारी कर्ण्याओं का बरड़त मिलता है जो साथ देवदासियां ही रही होंगी इसके अलावा मतस्य पुराण और विस्दु पुराण में भी देवदासि प्रता का उनलेक मिलता है यहां ध्यान देने वाली बात ये भी है कि ज़्यादातर देवदासियां समाज के गरीब और निचले तपके से आती थी प्रसिद लेखक दोबोईस ने अपनी कुस्तक हिंदु मैनर्स, कस्टम्स एंड सेरेमनीज में लिखा है कि प्रत्यत देवदासि को मंदर में नाचना गाना पड़ता था साथ ही मंदरों में आने वाले खास महमानों के साथ उसे सोना पड़ता था गूगल सर्च करने पर आपको बहुत सारे लेख और खबरे इस बारे में मिल जाएंगी इस मुद्बे पर कई खिल्बे और डॉकुमेंट्रीज भी बन चुकी है लेकिन बड़े ही आश्चर्रे की बात यह है कि भारत में इस प्रथा को गेर कामूनी गोसिक किये जाने के बाद भी दच्छिड भारत के कई मंदिलों में यह प्रथा अभी भी जानी है वही सरकारे भी इस प्रथा पर पूरी तरह रोक लगाने में नाकाम साबित रही है परवरी 2015 में सुप्रिम कोट ने केंद्र सरकार को निर्देश दिये थे कि किसी भी तरह इस प्रथा पर पूरी तरह रोक लगाई जानी चाहिए 23 परवरी 2015 के टाइमस अफ इंडिया में छपी एक ख़वर के अदुसार तेलंगना और अंद्रप्रदेश केवल दो राज्यों में ही 80,000 देवदासियां अभी भी मौजूद हैं देवदासि परथा का सबसे अधिक चलन करनाटक, आंद्रप्रदेश, तेलंगना, तमिल नाडू, महराष्ट, ओडिसा, गोवा और बंद्रप्रदेश के कुछ अलाकों में हैं तो आप अंदजा लगा सकते हैं कि पूरे देश में इन देवदासियों की संक्या कितनी होगी हमारे देश में जहां एक और महिलाए, कार, ट्रेन, मेट्रों से लेकर हवाईजाज तक उड़ा रही है वही दूसरी तरफ महिलाओं का एक तबका इस देश में आज भी देवदासि के रूप में मौजूद है जिससे एक ही देश के अंदर इंडिया और भारत के बीच का अंतर पता चलता है उम्मीद करनी चाहिए कि सरकार इस देवदासि प्रता को पूरी तरह बंद करेगी और इन देवदासियों के पनरवास पर भी कोई विचार करेगी अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर करना ना भूलें